नमस्ते, मैं हूं आपके साथ शिल्पा रावत और इस वक्त आप मुझे देख रहे हैं जी मीडिया के डिजिटल पेज पर। केंद्र सरकार के आम बजट का काउंटडाउन शुरू हो चुका है। एक फरवरी यानी कि आने वाले कल की तारीख को आम बजट पेश होने वाला है। इस बजट से हर किसी को काफ़ी कुछ उम्मीदें हैं और ख़ासकर चूंकि कोरोना काल के बाद ये बजट पेश किया जा रहा है तो हर कोई उम्मीद कर रहा है कि इस बजट में क्या कुछ खास होगा, कितनी राहत हर सेक्टर्स को मिलती हुई नजर आएगी। इस बीच एक तबका महिलाओं का भी है, गृहिणियों का भी है, जो कि इस बजट से काफ़ी कुछ उम्मीदें करती हैं। ग्रामीण और शहरी महिलाएं हर कोई उम्मीद कर रहे हैं कि उनके रसोई का बजट जो इस बार बिगड़ता हुआ नजर आया वो इस बजट में सुधरता हुआ नजर आएगा, यानी कि रसोई गैस में उन्हें कुछ छूट मिलती हुई नजर आएगी। इसके साथ ही महिला सुरक्षा को लेकर यहाँ पर कड़े कदम उठाए जाएंगे। हालांकि इससे पहले भी महिला सुरक्षा को लेकर कई कदम उठाए गए हैं, लेकिन वो उतने पर्याप्त नजर नहीं आए, क्योंकि समय-समय पर महिला उत्पीड़न की खबरें, महिलाओं के साथ बलात्कार, महिलाओं के साथ तमाम घटनाएं जो हैं वो आती रही हैं और इसी को लेकर महिलाएं ये उम्मीद कर रही हैं कि इस बार इस बजट में महिला सुरक्षा को लेकर कुछ बेहतर, कुछ अच्छा देखने को मिलेगा। सरकार महिलाओं के लिए रोजगार सहायता कार्यक्रम के लिए मद प्रदान करती है। पिछले साल इसको घटाया गया था, इस बार उम्मीद की जा रही है कि इसको बढ़ाया जा सके ताकि महिलाएं रोजगार ज़्यादा से ज़्यादा पा सकें। और इस बार कोरोना काल की अगर बात की जाए तो कई महिलाओं की भी इसमें नौकरी की गई है। ऐसे में सेक्टर्स में बढ़ोतरी की जाए, सर्विस सेक्टर में महिला ज़्यादा नज़र आती हैं। उम्मीद ये की जा रही है कि इसको बढ़ाया जा सकता है ताकि जो महिलाएँ जिनका काम छूटा उन महिलाओं को दोबारा से आमदनी का एक स्रोत जो है वो मिलता हुआ नजर आए। इसके साथ ही जो महिलाएं घरेलू काम करती हैं यानी कि घर में काम करती हैं, उनके लिए कुछ ऐसे उपाय किए जाए ताकि वो भी घर बैठे-बैठे कमाई कर सकें, उनके स्किल्स को और डेवलप किया जाए, इसको लेकर कोई योजना लेकर आई जाए। इसको लेकर भी महिलाओं को काफ़ी कुछ उम्मीदें इस बजट से नजर आ रही हैं। तो अब इंतज़ार है कि कल जब आम बजट पेश किया जाएगा तो उसमें महिलाओं की उम्मीदें कितनी पूरी होती हुई नज़र आती हैं, महिलाएं जो उम्मीद कर रही हैं उस उम्मीद से बढ़कर महिलाओं को मिलता है या फिर उम्मीदों तक ये बजट सिमट जाता है या फिर उम्मीदों पर ये खरा नहीं उतर पाता। ये तमाम चीज़ें हैं जो कि जब कल बजट पेश किया जाएगा वित्त मंत्री nirmala sitharaman की तरफ से, तब देखने को मिलेगा कि महिलाएं कितनी संतुष्ट इस आम बजट से नजर आ रही हैं और इसके साथ ही बाकी जो तबके हैं वो इस आम बजट से कितने संतुष्ट नजर आएंगे। बहरहाल अभी के लिए इतना ही, और अगर तमाम स्टोरीज़ हमारे पेज पर आप देखना चाहते हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ढेर सारे कमेंट्स कीजिए।